Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो Adhinasth board द्वारा 1128 पदों पर भर्ती आ चुकी है। न्यूज़ जो है वह आपकी 11/11/2020 की है, बिल्कुल लेटेस्ट नोटिफिकेशन है ये। ये बिल मैंने साइट से ही डाउनलोड किया है, तो मैं आपको भी बताऊंगी कि आप किस साइट पर जाकर और ये नोटिफिकेशन जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको, यदि आप 10वीं और 12वीं पास हैं तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हो। तो मेरे ख्याल से अभी कोई भी कंपटीशन का एग्जाम कर रहे हैं तो इतना तो वो कर ही चुके हैं, 12वीं तक तो सभी ने पास की हुई है। तो आप लोगों को ये फॉर्म बिल्कुल भरना चाहिए, क्योंकि क्या पता आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाए और यहाँ आप फिट बैठ जाएं। तो देखिए, वनपाल और वन रक्षक इन भर्ती के लिए क्या-क्या एलिजिबल आप हैं या नहीं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, ये सभी हम यहाँ देखेंगे। वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखना है, क्योंकि अधूरी जानकारी है वो किसी काम की नहीं होती है। यदि आप देख रहे हैं तो स्टार्टिंग से एंड तक देखिए। चलिए, ये जो भर्ती प्रक्रिया है ये आ, कुल पद जो हैं वो 1128 हैं, जिसमें वनपाल के 87 पद हैं और वन रक्षक के 1041, 1041 पद हैं, यानी टोटल 1128 पदों पर ये भर्ती प्रक्रिया है। तो यहाँ पर हम जो जो मेन पॉइंट होंगे हम उनको ही ध्यान में रखेंगे, जो कि आपके जानने के बहुत जरूरी होते हैं और कोई भी फॉर्म भरने से पहले आप जिन चीज़ों को देखते ही हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये देखेंगे कि इस भर्ती प्रक्रिया के लिए परीक्षा शुल्क जो कि सबसे अहम है ये कितना है। तो देखिए, जो जनरल और ईडब्ल्यूएस के हैं उनको साढ़े चार सौ रुपये देने होंगे। जो पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग इन्हें साढ़े तीन सौ रुपये देने होंगे। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति इनको ढाई सौ रुपये का ये फॉर्म जो है वो भर सकते हैं वो, ठीक है। तो ये हो गई परीक्षा शुल्क की बात। उसके बाद नेक्स्ट बात जो है वो जानना ये जरूरी है, यहाँ पर सामान्य वर्ग में महिला या पुरुष उनके कित, कितने कितने पद जो हैं वो यहाँ पर सभी दिए हुए हैं, वर्गवार आरक्षण जो है वो दिया हुआ है, इसको आप देख लीजिएगा। हम केवल जो मेन पॉइंट है उनकी ही बात करेंगे। नेक्स्ट जो मेन पॉइंट आपके लिए जानना बहुत जरूरी होता है, जहां आप फॉर्म भरने से पहले इन चीजों को देखते हैं, तो यहाँ पर जो आप इनको धीरे धीरे देखिएगा। चलिए, उसके बाद देखिए, वेतनमान जो है वो तो आपको राज्य सरकार द्वारा जो सातवां वेतन आयोग है उसके अकॉर्डिंग ही दिया जाएगा। अब देखिए, सबसे जरूरी चीज जो है वो पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। वनपाल के लिए राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर द्वारा ट्वेल्थ होना चाहिए, 12वीं पास होना चाहिए।
इसके साथ देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी में कार्य करने का ज्ञान और राजस्थान की संस्कृति का ज्ञान होना चाहिए। तो यहाँ तो आप एलिजिबल होते ही हैं। वन रक्षक के लिए दसवीं पास मांगा गया है, ठीक है। तो यहाँ आप दोनों ही फॉर्म को भरना चाहते हैं तो दोनों को ही भर सकते हैं, एक को भरना चाहते हैं तो एक को भरिएगा। उसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा, जिसमें देखिए जो पुरुष हैं, बॉयज हैं, उनके लिए एक सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, महिलाओं के लिए 150 सेंटीमीटर। इसको आप देख लीजिएगा कि आप इसमें फिट बैठते हैं या नहीं। यदि फिट बैठते हैं तो आप वीडियो को पूरा देखकर इस फॉर्म को जरूर भरिएगा, क्योंकि हो सकता है आपका सिलेक्शन जो है वो इसमें हो जाए, क्योंकि यहाँ पर आपको इतना ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि इतना तो आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, तो यहाँ आपको इतनी नॉलेज तो है। अब मेन चीज़ है आयु, यानी कितने एज तक के भर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो देखिए यहाँ पर जो वनपाल के लिए 18 वर्ष से 40 वर्ष तक की उम्र मांगी गई है, यानी 18 वर्ष के बाद और 40 वर्ष से कम, 18 से 40 वर्ष तक का होना चाहिए। उसके बाद वन रक्षक के लिए आयु जो है वो 18 पूरी कर चुका हो और 14 वर्ष का ना हुआ हो, यानी 18 से 40 वर्ष तक के बीच में जो भी अभ्यर्थी आते हैं वो वन रक्षक के पदों पर फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। ये आपके लिए बहुत जरूरी होता है, क्योंकि एक एज क्वालिफिकेशन तो इनकी जानकारी यदि बच्चे को हो जाती है तो वो फॉर्म भरने में उनको आसानी होती है। बाकी आप साइट पर जाकर इसे धीरे इस, इसे डाउनलोड करिएगा और यहाँ पर एक एक पॉइंट जो है इनको भी देखिएगा, क्योंकि फॉर्म भरने से पहले आपको सभी चीजें जानना जरूरी होता है। नेक्स्ट जो है वो देखिए कि आप लोगों के लिए क्या जरूरी है, परीक्षा का माह एवं दिनांक की परीक्षा जो है वो उसका आयोजन कब किया जाएगा। तो परीक्षा का आयोजन जो है जब होगा तो इस इसे वेबसाइट या प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से आपको सूचित कर दिया जाएगा। और कुछ भी फेरबदल अगर होता है तो यह भी बोर्ड कर सकता है, क्योंकि देखिए अभी कुछ टाइम ऐसा चल रहा है कोरोना की वजह से कि जो परीक्षा है वो समय पर नहीं हो पा रही है, तो इसकी सूचना जो है वो आपको दे दी जाएगी, ठीक है। तो ये सभी जानकारी जो है वो आपके लिए बहुत जरूरी था। आप फॉर्म को भरिए क्योंकि आप लोग एलिजिबल हो और जरूरी नहीं है आप किसी और कॉम्पिटिशन की तैयारी कर रहे हो तो आप इस फॉर्म को नहीं भरेंगे, आप इस फॉर्म को जरूर भरिएगा क्योंकि हो सकता है आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाए। अब देखिए यहाँ पर बोर्ड की जो वेबसाइट है W W W dot R S M S S B dot Rajasthan dot government in, यहाँ पर जाकर आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ आप सीधे जाइएगा, नोटिफिकेशन डाउनलोड कीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़रूरी होता है किसी भी फॉर्म को भरने से पहले आप जो मेन साइट है वहाँ पर पहुँचें, क्योंकि ये आपको जानना चाहिए कि जो न्यूज़ है वो वाकई में सही है या गलत। तो ये मैं आपको बताना चाहती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.